नमस्कार, मैं Dr. Anuradha Harkare Psychologysundays में आपका स्वागत। भगवान बुद्ध की एक कहानी है। एक महिला के पति का निधन होता है और वह भगवान बुद्ध के पास आती है। कहती है, इन्हें फिर से जिंदा कीजिए, इनके सिवा मेरा कोई नहीं। बुद्ध कहते हैं, उसके लिए कुछ सामान लाना होगा, मगर ऐसे घर से जहां आज तक किसी की मृत्यु नहीं हुई। वह महिला पूरे गांव में ढूंढते हैं, ढूंढती है, पर उसे वैसा घर नहीं मिलता। इस कहानी का मतलब था कि दुनिया में ऐसा कोई नहीं जिसने दुखों का सामना नहीं किया हो। इस वास्तविकता के बावजूद जब किसी पर दुखों का पहाड़ टूटता है तब उसे सहन करना काफी कठिन होता है। Corona के इस वर्तमान स्थिति में अनुभव होने वाला दुख हमारी मानसिक क्षमता की परीक्षा ले रहा है। वैसे भी जिंदगी में मृत्यु, गंभीर बीमारी, एक्सीडेंट्स, डिवोर्स, ब्रेकअप या और भी किसी प्रकार का असहनीय दुख तो आते ही रहता है। ऐसे दुखों से निपटने के लिए हम खुद को किस प्रकार तैयार करते हैं, इसके बारे में स्विस डॉक्टर कैबलर रॉस इन्होंने ऑन डेथ एंड डाइंग इस किताब में DABDA नाम का मॉडल बताया है। वे कहते हैं कि दुखद अनुभव का स्वीकार करने के लिए व्यक्ति कुछ स्टेजेस पार करती है, अर्थात सबको इन सभी स्टेजेस का अनुभव होगा ऐसा जरूरी नहीं, ना ही ये स्टेजेस सीक्वेंस में आती है। जब भी कोई दुखद अनुभव होता है तब पहली स्टेज होती है डिनायल, नकार। जैसे किसी को गंभीर बीमारी डायग्नोस होती है तब ये हो ही नहीं सकता, शायद लैब की रिपोर्ट्स गलत होंगे, दूसरे डॉक्टर से सलाह लेते हैं, इस प्रकार के विचार आते हैं। मतलब जो वास्तविकता है उसे तुरंत स्वीकार नहीं किया जाता। या किसी के मृत्यु के बाद यह कैसे संभव है, मैंने तो कल ही बात की थी, ऐसा हो ही नहीं सकता, इस प्रकार की प्रतिक्रिया आमतौर पे दिखाई देती है। मतलब एक्चुअल रियलिटी को नकारते हुए प्रेफर्ड रियलिटी हम चाहते हैं। ऐसा करने से आघात स्वीकार करने के लिए हमें समय मिलता है। उसके बाद आता है गुस्सा। वाई, मेरे साथ क्यों, मैंने क्या किया था, मैंने किसी का क्या बिगाड़ा था, भगवान है कि नहीं, उन्होंने क्यों नहीं बचाया, ऐसी गुस्से भरी प्रतिक्रिया दी जाती है जो दुख कम करने के लिए जरूरी होती है। गुस्से के बाद आती है तीसरी स्टेज, बार्गेनिंग। इस स्टेज में व्यक्ति दुनिया से, डॉक्टर से या भगवान से डील करता है, बार्गेन करता है। जैसे मन्नत रखना, ऐसा हुआ तो वैसा करेंगे, मुझे कुछ हुआ तो चलेगा मगर उसे होना नहीं चाहिए, इस प्रकार का बार्गेनिंग। ऐसी झूठी तसल्ली देते मन भी धीरे-धीरे आघात सहन कर, सहन करने के लिए तैयार होता है।
इस स्टेज में गिल्ट की भावना भी दिखाई देती है, जैसे मैं हमेशा कहती थी कि बुखार को अनदेखा मत करो, चेकअप कर लो, पर सुना ही नहीं। या रोज लेट जाते थे, आज दस मिनट जल्दी गए और एक्सीडेंट हो गया, मैंने ही नहीं रोका। फिर जब वास्तविकता समझ में आती है तब आती है डिप्रेशन की स्टेज, जब पूरी निराशा छा जाती है, किसी से बात करने की इच्छा नहीं होती। फिर उस दुर्घा दुर्भाग्यपूर्ण घटना का स्वीकार होता है। स्वीकार मतलब जो हो गया सो हो गया, ऐसा स्वीकार नहीं, पर ऐसी घटना होने के बावजूद जिंदगी में आगे बढ़ने का स्वीकार, खुद को, घर के बाकी सदस्यों को संभालने का स्वीकार। दुख की भावना शायद ही हमारा पीछा छोड़ती है, पर धीरे-धीरे शोकावेग कम होता है। रॉस के इस मॉडल में बाद में दुख भावना के एक्सपर्ट डेविड केसलर, इन्होंने और एक स्टेज जोड़ दी, मीनिंग, अर्थ, अर्थपूर्ण जीवन। जो अपने, जो हमें अलविदा कर गए उनका सम्मान हो, आदर हो, ऐसा कुछ करते हुए जिंदगी में फिर से लक्ष्य ढूंढना और जीवन सार्थक करने की स्टेज। जैसे किसी दुर्घटना में अपना बेटा खोने के बाद बेटे के नाम से माँ-बाप स्कूल खोलते हैं, पुरस्कार देते हैं या उ-, और उस, उसकी यादों को ताज़ा रखते हैं। Corona के कारण कितनी फैमिलीज ने काफ़ी कुछ खोया है, कई लोगों की मृत्यु हुई है, उस आघात की कोई सीमा नहीं। उनके खोने का दुख, उनका सही तरीके से अंतिम संस्कार नहीं हुआ, इस ये, ये अपराध की भावना, ये सब निश्चित दुर्भाग्यपूर्ण है। उनका दुख हल्का करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यह हमें सोचना होगा और परीक्षा की इस कठिन घड़ी में हम उनके साथ हैं, ये विश्वास दिलाना होगा। फ्रेंड्स, मुझे आशा है कि हम सभी एक दूसरे के साथ खड़े होकर इस मुश्किल हालात से जल्दी बाहर आएंगे और एक दूसरे का दुख हल्का करेंगे। मिलते हैं अगले रविवार Psychology Sundays में, और हाँ, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।